जो लोग मेरे इस चैनल पर नए हैं या फिर मेरा ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो मेरा YouTube channel Political Tamasha with Dr.Arshi को सब्सक्राइब करके वहाँ पे लगी बेल आइकॉन को ज़रूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं, तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। तो चलिए आज के सियासी तमाशे के सफ़र को शुरू करते हैं।
Oh, it's right there. Hello, hello, hi, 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 Zoish, how are you?
Hi. Hi. Nice to meet you. I'm good. How are you?
Oh, what a wonderful place you've got over here.
Thank you.
Okay, guys, now let me introduce you to a very, very young entrepreneur. This is Zoish Irani, correct? This is your restaurant, yeah?
Yes, sir.
So,
तेरह महीने पहले जिसका देहांत हो गया हो, उसके नाम पर गोवा में smriti irani जी की सुपुत्री ने वो लाइसेंस लिया। गैरकानूनी काम यहाँ शुरू हुआ है। एक मृत व्यक्ति के नाम पे आप लाइसेंस ले लेते हो। इस रेस्टोरेंट को, जी नहीं, उसका नाम कोई तुलसी संस्कारी बार नहीं है, उसका नाम है सिली सोल्स बार। कि जो आपके समर्थक हैं उनके बच्चे तो लुलु मॉल, लुलु मॉल का गेम खेलें, हनुमान चालीसा और नमाज की लड़ाई लड़ें। आपके बच्चे या तो विदेशों में पढ़ें, अच्छी बात है, पढ़ना चाहिए, या आपके बच्चे आपकी प्रोटेक्शन, आपकी पेट्रनेज, आपके आशीर्वाद के चलते इस तरह के गैर कानूनी काम करें और सारे कानून तोड़ दें।
मौजूदा भारत में सियासी तमाशा ये है कि चार बच्चों के वालिद साहिब पॉपुलेशन कंट्रोल बिल पेश कर रहे हैं और modi सरकार में मिनिस्टर मैडम की बेटी फर्जीवाड़े करके अपने रेस्टोरेंट के लिए इलीगल तरीके से शराब का लाइसेंस हासिल कर रही है। दरअसल गोरखपुर से बीजेपी के सांसद रवि किशन लोकसभा में पॉपुलेशन कंट्रोल बिल पेश करने के लिए चुने गए हैं। बीजेपी को भी इस बिल को पेश करने के लिए कोई और एमपी मिला ही नहीं। आपको बता दूँ कि रवि किशन के खुद के चार बच्चे हैं, तीन बेटियाँ और एक बेटा। जरा सोचिए, बेटे की चाहत में चार बच्चे पैदा करने वाले सांसद पॉपुलेशन कंट्रोल बिल पेश करने से जुड़े हुए हैं। तमाशा यह भी है कि रवि किशन कह रहे हैं कि भारत की आबादी को कंट्रोल करने के लिए कानून बनना चाहिए।
उधर रितम भरा साध्वी बोल रही हैं कि चार बच्चे पैदा करो। अमृतकाल में इतना ज्यादा कंफ्यूजन हो गया है कि भक्त परेशान हैं। अरे भाई, कोई उन भक्तों को बताएगा कि आखिर उन्हें करना क्या है? संतरे भक्तों को यह भी देखना चाहिए कि smriti irani की बेटी ने मरे हुए शख्स के नाम पर बार का लाइसेंस ले लिया है, मतलब असली बार वाला कांग्रेसी नहीं है। खैर दोस्तों, smriti irani के कारनामे भी जान लें, क्योंकि टॉमी मीडिया तो आपको कुछ बताएगा नहीं। मुर्दे के नाम पर गोवा में रेस्टोरेंट और बार का लाइसेंस रिन्यू करवाया गया। रेस्टोरेंट और दारूखाना मैडम का पारिवारिक धंधा है और अब कल इलीगल लाइसेंस के लिए कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। दरअसल smriti irani की बेटी का गोवा में रेस्टोरेंट है और अब वो बवाल में फंस गया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक रेस्टोरेंट पर एक मरे हुए शख्स के नाम पर शराब का लाइसेंस लेने का इल्जाम है। गोवा के एक्साइज कमिश्नर ने एक वकील के तरफ से फर्जी और झूठे दस्तावेजों के जरिए लाइसेंस लेने की शिकायत पर रेस्टोरेंट को नोटिस जारी किया है। मामले में अब 29 जुलाई को सुनवाई होनी है। smriti irani की बेटी जोइश ईरानी गोवा के अस्सा गांव में एक silly souls cafe and bar नाम से एक पॉश रेस्टोरेंट चलाती हैं। ये रेस्टोरेंट तब विवादों के चलते सुर्खियों में आया जब पता चला कि इसके मालिकों ने शराब के लाइसेंस को रिन्यू कराने के लिए एक मरे हुए शख्स के नाम का सहारा लिया है। इस पूरे मामले में वकील एरेस रोड्रिक्स ने शिकायत करी थी। उन्होंने दावा किया कि फर्जी और गढ़े गए दस्तावेजों के जरिए ये लाइसेंस हासिल करा गया है। रिपोर्टों के मुताबिक smriti irani की बेटी जोइश ईरानी का रेस्टोरेंट पिछले काफी वक्त से एक मर चुके शख्स के नाम पर शराब लाइसेंस का रिन्यूअल हासिल करता रहा है। बीते 21 जुलाई को गोवा के एक्साइज कमिश्नर नारायण एम ने वकील एरेस रोड्रिक्स के तरफ से दायर एक शिकायत के बेस पर जोइश ईरानी के restaurant silly souls cafe and bar को नोटिस जारी करते हुए इल्जाम लगाया है कि शराब लाइसेंस पाने के लिए धोखाधड़ी वाले और फैब्रिकेटेड दस्तावेज पेश करे गए हैं। इन नोटिस में यह भी कहा गया है कि लाइसेंस होल्डर की 17 मई 2021 को मौत हो जाने के बावजूद पिछले महीने लाइसेंस का रिन्यूअल किया गया था। ये नोट किया गया है कि लाइसेंस के रिन्यूअल के लिए एप्लीकेशन 22 जून 2022 को एंथनी डिगामा के नाम पर दी गई थी, जबकि पिछले साल मई में उनकी मौत हो चुकी थी। एक्साइज डिपार्टमेंट ने कहा है कि किसी ने लाइसेंस होल्डर की तरफ से साइंड एप्लीकेशन दिया था कि इस लाइसेंस को साल 2022 और 23 के लिए रिन्यू करें और इस लाइसेंस को 6 महीने के अंदर ट्रांसफर कर दिया जाएगा।
तो यहाँ पर आपको बता दूं कि शिकायत करने वाले वकील रोड्रिक्स एक आरटीआई के जरिए ये दस्तावेज पाने में कामयाब रहे थे। उन्होंने कहा है कि वो चाहते हैं कि modi सरकार में मंत्री smriti irani के परिवार की तरफ से आबकारी अधिकारियों और लोकल असगांव पंचायत के साथ मिलकर करी गई इस बड़ी धोखाधड़ी की गहन जांच करी जाए। उनके मुताबिक गोवा में एक्साइज रूल सिर्फ मौजूदा रेस्टोरेंट धारक को ही बार लाइसेंस जारी करने की इजाजत देते हैं। Silly Souls cafe and bar के मामले में एक्साइज डिपार्टमेंट ने पिछले साल फरवरी में मालिकों को विदेशी शराब, भारत में बनी विदेशी शराब और देशी शराब के लिए लाइसेंस देने से जुड़े रूल्स को ताक पर रख दिया था। सभी एप्लीकेशंस मर चुके एंथनी डी गामा के नाम से दी गई थी, जिनका दिसंबर 2020 में जारी किया गया आधार कार्ड उन्हें मुंबई के विले पार्ले का रहने वाला बताता है। दरअसल वकील रोड्रिक्स ने एक इंफॉर्मेशन के बाद इस मामले की महीनों तक छानबीन करी थी। वो मुंबई महानगर पालिका से डिगामा के डेथ सर्टिफिकेट का पता लगाने में भी कामयाब रहे और अब उन्हें बेहद ताज्जुब होता है कि ऐसा शख्स किस तरह से के भौता वड्डों में 1200 वर्ग मीटर में फैली प्रॉपर्टी से जुड़ा हो सकता है, जिसमें Silly Souls cafe and bar मौजूद है। तो आपको बता दूं कि फूड क्रिटिक कुणाल विजयकर के साथ एक यूट्यूब चर्चा में जोइश ईरानी ने कहा था कि हालांकि गोवा एक बहुत बड़ा टूरिस्ट हब था, लेकिन ये इंटरनेशनल कैलिबर के हाई एंड डाइनिंग में पिछड़ गया और उन्हें उम्मीद थी कि सिली सोल्स गोवा का फूड डेस्टिनेशन बन जाएगा।
तेरह महीने पहले जिसका देहांत हो गया हो, उसके नाम पर गोवा में smriti irani जी की सुपुत्री ने वो लाइसेंस लिया। गैरकानूनी काम यहां शुरू हुआ है। एक मृत व्यक्ति के नाम पे आप लाइसेंस ले लेते हो और गोवा के कानून के हिसाब से एक रेस्टोरेंट को एक लाइसेंस मिल सकता है बार का। तो दूसरा गैरकानूनी काम क्या हुआ? इस रेस्टोरेंट को, जी नहीं, उसका नाम कोई तुलसी संस्कारी बार नहीं है, उसका नाम है सिली सोल्स बार। इस रेस्टोरेंट को दो लाइसेंस मिले हैं। यह दूसरा गैरकानूनी काम हुआ है। और तीसरा गैरकानूनी काम क्या हुआ है? किसी भी ऐसे प्रेमिसेस को लाइसेंस देने से पहले यह आवश्यक है कि वो रेस्टोरेंट के तौर पे रजिस्टर्ड है, उसको रेस्टोरेंट का लाइसेंस मिला हुआ हो। तीसरा गैरकानूनी काम यह है कि इस रेस्टोरेंट को रेस्टोरेंट चलाने का लाइसेंस नहीं मिला हुआ। तीन तीन गैरकानूनी काम कैसे संभव हो सकते हैं? क्या मैं और आप ऐसा काम कर सकते हैं या करने की सोच भी सकते हैं?
खैर दोस्तों, अब फर्जीवाड़े और करप्शन से जुड़ी एक और खबर जान लें। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट यानी ईडी ने फ्राइडे को पश्चिम बंगाल के इंडस्ट्रियल मिनिस्टर पार्थ चटर्जी के बेहद करीबी अर्पिता मुखर्जी के घर से छापेमारी के बाद तकरीबन 20 करोड़ रुपए कैश में जब्त करे हैं। ये छापेमारी एक टीचर रिक्रूटमेंट यानी शिक्षक भर्ती घोटाले को लेकर करी गई थी। जांच एजेंसी ने एक बयान में कहा है कि छापेमारी में बरामद रकम एसएससी घोटाले के अपराध से जुड़ी हो सकती है। अर्पिता मुखर्जी के घर से 20 से ज्यादा मोबाइल फोन भी बरामद करे गए हैं। ये फोन किस काम के लिए इस्तेमाल करे जा रहे थे, उसके बारे में एजेंसी पता लगाने की कोशिश कर रही है। ईडी ने इसके अलावा शिक्षा राज्य मंत्री परेश सी अधिकारी और विधायक मानिक भट्टाचार्य और दूसरे लोगों के यहाँ भी छापेमारी करी है। तो आपको बता दूं कि हाई कोर्ट के डायरेक्शन के बाद सीबीआई पश्चिम बंगाल में गवर्नमेंट स्कूलों में ग्रुप सी और डी स्टाफ के साथ-साथ टीचर्स की भर्ती में करप्शन की जांच कर रही है। ईडी इस घोटाले में पैसे के लेन देन पर नजर रख रही है, जिसे लेकर छापेमारी करी जा रही है। जब ये शिक्षा घोटाला सामने आया था उस वक्त चैटर्जी एजुकेशन मिनिस्टर थे। सीबीआई उनसे दो बार पूछताछ कर चुकी है। खैर, अब ईडी ने ममता सरकार के मंत्री पार्थ चैटर्जी को गिरफ्तार कर लिया है। तकरीबन 26 घंटे की पूछताछ के बाद उन्हें गिरफ्तार किया गया है। न्यूज एजेंसी पीटीआई के मुताबिक पार्थ चैटर्जी के अलावा अर्पिता मुखर्जी को भी हिरासत में लिया गया है। ईडी के एक ऑफिसर ने बताया कि पार्थ और अर्पिता बेहद करीबी हैं और इलाके में होने वाली एक दुर्गा पूजा आयोजन कमेटी के मेन मेंबर हैं। पार्थ चैटर्जी की सैटरडे सुबह तबीयत बिगड़ने के वजह से डॉक्टरों की एक टीम घर पर बुलाई गई। वहीं तृणमूल कांग्रेस ने कहा है कि इस रकम से पार्टी का कोई लेना देना नहीं है, लेकिन बीजेपी और सीपीएम ने इसे करप्शन का नमूना करार दिया है। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में किसी दूसरे सियासी तमाशे के साथ। जय हिंद, सत्यमेव जयते, अल्लाह हाफिज। दोस्तों, हमारा पूरा वीडियो और दूसरे और वीडियोस देखने के लिए हमारा YouTube channel Political Tamasha with dr arshi को सब्सक्राइब करके वहां पे लगी बेल आइकॉन को जरूर दबा दें ताकि आपको हमारे आने वाले हर वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। और दोस्तों, अगर आपको हमारा काम पसंद आता है, हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो W W W dot Patreon dot com slash D R Arshi Khan पर जाकर डोनेट करके आप हमारे काम को सपोर्ट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर करना हरगिज़ नहीं भूलें। आप हमें फॉलो भी कर सकते हैं हमारे ट्विटर, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज पर। मेरा ट्विटर हैंडल है at the rate of Arshi Aziz Khan. Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।